तो बच्चों पढ़ाई में डाउट आते हैं, सोल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उस क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल छठी से बारहवीं IIT-JEE NEET या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य किसी भी State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे केवल डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट ऐप पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिनका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक फर्स्ट। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
मात्र एक चैप्टर पढ़कर आप मैथमेटिक्स में पास हो सकते हैं। नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के विद्यार्थी हैं और बोर्ड परीक्षा 2022 में शामिल हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है कि Math में पास कैसे हो। आज का यही वीडियो है और कक्षा टेंथ के लिए स्पेशल वीडियो है, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मात्र एक चैप्टर पढ़कर आप Maths में पास हो सकते हैं। तो वो कौन सा चैप्टर है जो आपको पढ़ना है और उस चैप्टर में आपको क्या-क्या टॉपिक पढ़ने हैं, यानी आपको कौन-कौन से क्वेश्चन पढ़ने हैं जो आपके बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए इम्पोर्टेंट है और उनको पढ़कर आप Maths में आराम से पास हो सकते हैं। तो कौन-कौन से क्वेश्चन है, कौन सा चैप्टर है, सारी डिटेल इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो सबसे पहले Math में पास कैसे हों, मात्र एक चैप्टर पढ़कर। आपको यकीन नहीं होगा लेकिन आपको बिलीव करना होगा कि एक चैप्टर पढ़कर आप गणित में आराम से पास हो सकते हैं। तो देखिए वो चैप्टर है आपके चैप्टर नंबर चौदह है और चैप्टर नंबर चौदह का नाम है आपके सांख्यिकी। और सांख्यिकी के अंदर आपको पता है मीन है, मोड है और मीडियन है, इन तीनों को ही पढ़ना पड़ता है हमें। अब तीनों में से तीनों ही आपके आने वाले हैं, तीनों में क्या-क्या पढ़ना है, किस टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं। और ये चैप्टर इस बार आपके पंद्रह अंक का आने वाला है, यानी बोर्ड परीक्षा 2022 में जो गणित का पेपर होने वाला है और गणित के पेपर में ये वाला जो चैप्टर है चैप्टर नंबर चौदह सांख्यिकी, ये आपके पंद्रह नंबर का आने वाला है। यानी इस चैप्टर में आपके पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं। अब पंद्रह नंबर के क्वेश्चन है वो किस प्रकार से आने वाले हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। तो पहला क्वेश्चन है वो आपके शॉर्ट मीन का होगा। शॉर्ट मीन का मतलब यहाँ से आपके क्वेश्चन है वो काफ़ी छोटे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दूसरा आपके शॉर्ट मोड और तीसरा है आपके शॉर्ट मीडियन यानी माध्यिक।
तो यहाँ पर मैं बात करूं शॉर्ट मीन यानी माध्य, तो माध्य का क्वेश्चन है वो किस प्रकार से आपके पूछा जा सकता है। जैसे आपको संख्या दे दी जाए दो, तीन, चार, पाँच और छः, इनका आपको पूछे कि समांतर माध्य ज्ञात करना है कि आपको संख्या दे रखी है दो, तीन, चार, पाँच और छः, इनका आपको क्या करना है, इनको आपका माध्य ज्ञात करना है। तो इस टाइप का क्वेश्चन है वो आपको बोर्ड परीक्षा 2022 में देखने को मिल सकता है। ओके, और दूसरा जो प्रश्न है शॉर्ट मोड यानी बहुलक। अगर मैं बहुलक की बात करूं, जैसे आपको संख्या दे दी जाए कि दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो, इसका आपको क्या पूछ ले, बहुलक। तो इस टाइप का क्वेश्चन है वो भी आपको अच्छे से याद करना है और बार बार जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं इन क्वेश्चंस की आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है। ओके, और उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है आपके शॉर्ट मीडियन यानी माध्यिक। तो माध्यिक में किस टाइप का क्वेश्चन आएगा आपके, जैसे तीन है, सात है, जीरो है, एक है, पाँच है, चार है, इसका आपको पूछ ले कि इसकी मध्यिका या इसका माध्यिक है वो आपको ज्ञात करना है। तो इस टाइप के यानी तीन क्वेश्चन आपको इस टाइप के तैयार करने हैं। तीन क्वेश्चन है वो आपको इस टाइप के तैयार करने हैं। और उसके बाद में तीन क्वेश्चन और भी मैं आपको बताने वाला हूं, काफ़ी क्वेश्चन इसमें बनने वाले हैं। अब किस प्रकार से बनने वाले हैं, तो तीन क्वेश्चन है वो आपको इस टाइप के याद करने हैं, इस टाइप के क्वेश्चन है उनके आपको प्रैक्टिस करनी है। ओके, और उसके बाद में अगर मेन से दूसरा क्वेश्चन किस प्रकार का बन सकता है, तो देखिए आपको एक टेबल दे दी जाए, इस प्रकार की टेबल आपको मिलेगी जिसमें ऊपर वाली जो टेबल है यानी इसमें दो बॉक्स में हम बांटें इसको, और यहाँ पर आपके एक्स आएगा, यहाँ पर आपके एफ आएगा, यानी दो तीन और चार पाँच और पाँच सात और सात नौ। ओके, तो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको माध्य भी पूछ सकता है, यानी इसका माध्य ज्ञात कीजिए या इसका यानी मीन ज्ञात कीजिए या इसका मोड ज्ञात कीजिए, इसका बहुलक ज्ञात कीजिए या फिर इसका माध्य ज्ञात कीजिए। यानी इस प्रकार की टेबल से आपको मीन भी पूछ सकता है, माध्य भी पूछ सकता है, बहुलक भी पूछ सकता है और माध्यिक भी पूछ सकता है। तो एक क्वेश्चन है वो इस टाइप का आपको तैयार करना है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपके किस प्रकार से आ सकता है, तो आपको एक टेबल है, टेबल मिलेगी आपको इस प्रकार की, और जिसमें आपको ऊपर है यहाँ पर आपको वर्ग अंतराल मिलेगा, ऊपर क्या मिलेगा आपको वर्ग अंतराल यानी क्लास इंटरवल, और नीचे आपको मिलेगा बारंबारता, नीचे आपको मिलेगा बारंबारता यानी जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस और तीस से चालीस। ओके, और यहाँ पर दो, तीन, चार, पाँच। ओके, तो इस टाइप का जो क्वेश्चन आएगा इसमें आपको क्या पूछेगा, माध्य पूछेगा। क्या पूछेगा, माध्य भी पूछ सकता है। यहाँ पर सात कर लीजिए, क्या कर लीजिए, सात। इसका माध्य भी पूछ सकता है आपको, यानी मीन है वो भी पूछ सकता है। अब देखिए मीन की तीन मेथड हैं आपके, तीन विधि हैं। विधि आपके इनमें से किसी भी विधि से आपको क्वेश्चन है वो आ सकता है। जैसे आपके प्रत्यक्ष माध्य, यानी इसका प्रत्यक्ष माध्य ज्ञात कीजिए या समांतर माध्य ज्ञात कीजिए, या फिर एक है आपके कल्पित माध्य, कल्पित माध्य जिसको इंग्लिश में एज्यूम्ड मीन बोलते हैं, और प्रत्यक्ष माध्य को आपके डायरेक्ट मीन बोलते हैं। और तीसरी जो मेथड है आपके पग विचलन विधि, पग विचलन विधि। ओके, माध्य ज्ञात करने की तीन विधि है, प्रत्यक्ष, कल्पित और पग विचलन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं स्टेप डेविएशन मेथड। ओके, तो इन तीनों विधियों में से कोई भी विधि आपके आ सकती है बोर्ड परीक्षा में। इन तीनों विधियों से आपके जो मेन है वो आपको आना चाहिए। एक क्वेश्चन ये आपके, और या फिर इस प्रकार की आपको टेबल मिलेगी जिससे आपके बहुलक, बहुलक आ सकता है। क्या आ सकता है, बहुलक। और बहुलक को इंग्लिश में क्या कहते हैं, मोड। ओके, और या फिर इस प्रकार की आपको टेबल मिल सकती है जिसमें आपको मीडियन पूछ सकता है। क्या पूछ सकता है, मीडियन। मीडियन को क्या कहते हैं, माध्यिक कहते हैं। क्या कहते हैं, माध्यिक। तो एक इस प्रकार का क्वेश्चन है वो आपको याद करना है। उसके बाद में जो लास्ट क्वेश्चन है वो आपके किस प्रकार से बन सकता है। एक देखिए आपके अक्स वाई का क्वेश्चन बनता है इस प्रकार की टेबल से और इस प्रकार की टेबल से। तो आपके क्वेश्चन भी दे रखा है 14.3 की जो एक्सरसाइज है, एक तो आपके 14.1 है जिसमें आपको तीसरा क्वेश्चन है, शायद तीसरा या दूसरा क्वेश्चन है, अक्स का या एफ का मान उसमें पूछा है, तो उस टाइप का क्वेश्चन आप तैयार करें। एक है आपके 14.3 और 14.3 में दूसरा जो क्वेश्चन है वो आपको तैयार करना है। ओके, तो और उसके बाद में जो लास्ट क्वेश्चन बन सकता है आपके शॉर्ट, मीन, मोड और मीडियन, इन तीनों में क्या रिलेशन होता है, तो इस रिलेशन का फॉर्मूला होता है जो काफी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। तो मीन, मोड और मीडियन यानी माध्य, बहुलक और माध्यिक में क्या संबंध होता है, तो संबंध कुछ नहीं है, बाकी एक सूत्र है, वो सूत्र आपको याद करना है, वही सूत्र आपको इस संबंध में लिखना पड़ता है। वो सूत्र क्या है वो जिन बच्चों को नहीं पता है वो अपनी नोटबुक में लिख लें। थ्री माध्यिक बराबर क्या लिखना है, थ्री माध्यिक यानी थ्री मीडियन और इक्वल मोड या बहुलक।
बहुलक, यानी थ्री माध्यक बराबर बहुलक प्लस टू गुणा माध्य, टू गुणा माध्य, ये सूत्र है आपके, यानी three median equal mode plus two mean. तो ये सूत्र है, आपको याद करना है। और इस सूत्र से आपके बोर्ड परीक्षा में छोटे छोटे क्वेश्चन भी बनते हैं कि जिसमें आपको माध्यक पूछ ले, बहुलक और जो माध्य है वो दे दिया जाए। ओके, तो आप मीडियन है वो फाइंड कर सकते हैं। मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि इस प्रकार का कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो।